लेकिन ये देश को टुकड़े टुकड़े करने वाले जो टुकड़े गैंग के जो सरदार हैं कन्हैया, ये माननीय गृह मंत्री जी ऐसे लोगों को बैन किया जाना चाहिए देश में। देखिए, दुर्भाग्य है कि आज कन्हैया के साथ तेजस्वी यादव खड़े हो जाते हैं, कांग्रेस पार्टी खड़ी हो जाती है, केजरीवाल जैसे लोग खड़े हो जाते हैं। तो 110 करोड़ जो देश का हिंदू है उसको ये अलग देख रहे हैं और 20 करोड़ मुसलमान को अलग देख रहे हैं। और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो संविधान दिया है उस संविधान के माध्यम से इनका इलाज करेंगे। कहा कि 500 रुपये लोग ले खर्चा करके आते हैं और 5 लाख का इलाज करा के चले जाते हैं। केजरीवाल तय करेंगे कि कौन कितना रुपया लेकर के आएगा और क्या लेके जाएगा। इनको सबक सिखाने का भी ये चुनाव है। अगर इनको कंट्रोल नहीं किया गया तो हर भारतवासी और हर राष्ट्रवादी के घर तक ये घुस जाएंगे और जो पाकिस्तान में होता रहा है हिंदुओं के साथ वो दिल्ली में भी करेंगे।
नमस्कार, आप देखें LiveCities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार में Kanhaiya Kumar सीएए एनआरसी को लेकर के पूरे राज्य में भ्रमण करने वाले हैं और सरकार का विरोध करेंगे सीएए एनआरसी को लेकर के। उन्होंने कहा कि अगर नीतीश कुमार एनआरसी का विरोध कर रहे हैं तो विधानसभा से इसका प्रस्ताव पारित करें और सरकार के खिलाफ एनआरसी के लिए आवाज़ उठाएं। हमारे साथ है भाजपा के वरिष्ठ नेता और विधायक मिथिलेश तिवारी जी, इनसे जानेंगे कि क्या कन्हैया कुमार का जो ये जो प्रदर्शन है, विरोध है, पूरे राज्य भ्रमण करें, कहां तक सफल होगा, कितना सरकार के सामने वो खड़ा रहेंगे। सर, जिस तरह से कन्हैया कुमार अब पूरे बिहार में सीएए एनआरसी को लेकर के जाने के लिए तैयार हैं, उन्होंने अपना एक डाटा भी, एक डे प्लान भी तैयार कर दिया है। सर
देखिए, दुर्भाग्य है इस देश का कि नाम है कन्हैया और देशद्रोही बनकर के ये घूम रहे हैं। पहले भी इन्होंने जेएनयू में जो किया है वो पूरी दुनिया ने देखा है और आज जिस प्रकार से सीएए को लेकर के घूम रहे हैं, ये मार्क्सवाद और ये लेफ्ट का एक दूसरा रूप ये प्रदर्शित कर रहे हैं। और हमको लगता है कि जिस ओर ये देश को ले जाना चाहते हैं कन्हैया और शर्जील जैसे लोग, नरेंद्र मोदी और Amit Shah के रहते संभव है ही नहीं। दिल्ली का चुनाव आया है, बेचैनी में है लोग, और इसके बाद बिहार का चुनाव आने वाला है अक्टूबर नवंबर में।
जी।
ये चाहते हैं कि कुछ ऐसा कर दें कि लोग कंफ्यूज हो जाए, वर्ग संप्रदाय के नाम पे बांट दिया जाए। लेकिन ये देश को टुकड़े टुकड़े करने वाले जो टुकड़े गैंग के जो सरदार हैं कन्हैया, इनको ठीक से मजा चखाएगी देश की जनता भी और बिहार की जनता भी। और मैं तो मांग करूंगा भारत सरकार के माननीय गृह मंत्री जी से कि माननीय गृह मंत्री जी ऐसे लोगों को बैन किया जाना चाहिए देश में।
और ये बहुत जरूरी है। और मैं जानता हूं कि हमारे, हमारी जो केंद्र सरकार है वो लोकतांत्रिक पद्धति से चलने वाली सरकार है। वो चाहती है लोगों को जो स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, लेकिन अब ये इतना ज़्यादा ही अभिव्यक्ति हो रहा है और देश के खिलाफ हो रहा है, तो हमको लगता है कि इतनी स्वतंत्रता भी इन लोगों को देना ठीक नहीं होगा। इनका इलाज बहुत जरूरी है।
गांधी मैदान में उनतीस फरवरी को सीएए एनआरसी को लेकर महारैली करेंगे कन्हैया कुमार। उन्हें तमाम सौ से ज़्यादा संगठन शामिल हो सकते हैं। वहीं शर्जील को लेकर के उन्होंने कहा है कि हमें भी देशद्रोही बताया गया था, उन्हें भी अब देशद्रोही बताया जा रहा है।
देखिए, दुर्भाग्य है कि आज कन्हैया के साथ तेजस्वी यादव खड़े हो जाते हैं, कांग्रेस पार्टी खड़ी हो जाती है, केजरीवाल जैसे लोग खड़े हो जाते हैं और ये सब वोट के लिए खड़े हो रहे हैं। गांधी मैदान में पटना में रैली करने वाले हैं। महात्मा गांधी जी का पवित्र वहां पर प्रतिमा है उस गांधी मैदान में। वहां जयप्रकाश नारायण जी ने भ्रष्टाचार के खिलाफ हुंकार भरा था। नरेंद्र मोदी जी ने वहां से सभा करके इस देश को बदलने का संकल्प लिया था और उसी गांधी मैदान में कन्हैया जाकर के इस देश तोड़ने की बात करेगा तो गांधी जी की अगर आत्मा कहीं है तो वो आत्मा तो उसी दिन मर जाएगी। और हमको लगता है कि ये, ये जिस प्रकार से इन लोगों ने ये प्लानिंग किया है, ये भारत विरोधी तत्वों से मिलकर के, उनसे पैसे लेकर के, उनके इशारे पर इस देश को तोड़ने के लिए ये घूम रहे हैं। मैं तो हतप्रभ हूं कि भारत में जन्म लेने वाला, भारत की मिट्टी का कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का काम करेगा, कुकृत्य जो ये कर रहे हैं, इसकी तो अपेक्षा हम लोगों को नहीं थी।
शर्जील को लेकर के कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार ध्रुवीकरण करे, चुनाव बिहार में भी नज़दीक है, दिल्ली में भी नज़दीक हो रहा है, शर्जील के नाम पे ही चुनाव लड़ने की काम कर रही है बीजेपी।
देखिए, कहीं से शर्जील हम लोगों को, हम लोगों ने शाहीन बाग में बिठाया था क्या लोगों को? हमने कहा था क्या शर्जील को कि ये भाषण करो? हमने कहा था क्या कन्हैया को कि तुम टुकड़े टुकड़े गैंग के हेड बन जाओ? लेकिन ये करेंगे तो उसका जवाब तो इनको मिलेगा, और अगर जवाब मिलेगा तो ये कहेंगे ध्रुवीकरण कर रहे हैं। लेकिन मैं पूछता हूं कि ये क्या कर रहे हैं? ये लोग 20 करोड़ लोगों का भय दिखा रहे हैं, 110 करोड़ हिंदुओं को डरा रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं? तो 110 करोड़ जो देश का हिंदू है उसको ये अलग देख रहे हैं और 20 करोड़ मुसलमान को अलग देख रहे हैं। इनको पता नहीं है ये जो 20 करोड़ मुसलमान हैं वो भारत के हैं, भारत के लिए जीते मरते हैं। ये जो 2-4% जो ये उचक्के लोग हैं, मैं इनको उचक्का बोलता हूं इसलिए कि ये भारत के साथ जिस प्रकार का खिलवाड़ कर रहे हैं, इनको इसी मिट्टी में यहां की जनता दफन करने वाली है। ये जानते नहीं हैं लाखों लोगों की कुर्बानी पर हमने इस देश को आजाद किया है और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो संविधान दिया है उस संविधान के माध्यम से इनका इलाज करेंगे।
क्या लग रहा है सर कि शाहीन बाग जो जिस तरह से विरोध प्रदर्शन का एक मुख्य केंद्र बन गया, क्या दिल्ली विधानसभा चुनाव में इसका असर नहीं पड़ेगा?
देखिए, दिल्ली का चुनाव विकास के ऊपर हो रहा है क्योंकि केजरीवाल ने झूठ बोला है दिल्ली की जनता को।
जी,
और चूंकि हम लोग उस बिहार से आते हैं जो पंद्रह साल बिहार में जो हालात थे, ठीक वही हालात इस दिल्ली में है। और एक तरफ यहाँ की स्थिति को भी खराब किया और दूसरी तरफ जो लोग बिहार और यूपी के लोग हैं उनका मजाक भी उड़ाया, कहा कि पाँच सौ रुपये लोग ले खर्चा करके आते हैं और पाँच लाख का इलाज करा के चले जाते हैं। यह दिल्ली केजरीवाल जी के पिताजी की है क्या? यह दिल्ली हर एक भारतवासी की है। यह दिल्ली राजधानी है देश की। देश का कोई भी नागरिक यहां स्वेच्छा से आ सकता है, यहां आकर के रह सकता है। केजरीवाल तय करेंगे कि कौन कितना रुपया लेकर के आएगा और क्या लेके जाएगा। इनको सबक सिखाने का भी यह चुनाव है। और दूसरी बात कि एक बात तो तय है कि शाहीन बाग अगर दिल्ली में प्रवेश कर गया है तो करोड़ों लोग डरे हुए हैं, लाखों लोग डरे हुए हैं कि अभी तो नरेंद्र मोदी और Amit Shah के रहते शाहीन बाग तक पहुंच गए।
जी। जी।
अगर इनको कंट्रोल नहीं किया गया तो हर भारतवासी और हर राष्ट्रवादी के घर तक ये घुस जाएंगे और जो पाकिस्तान में होता रहा है हिंदुओं के साथ, वो दिल्ली में भी करेंगे ये लोग। इस विषय को लेकर के भी जनता चिंतित है।
क्या लग रहा है दिल्ली में सर कितनी सीटें पे बीजेपी आएगी?
सत्तर सीट हम जीतेंगे। हम लोगों ने लोकसभा चुनाव में सातों की सात सीट जीती थी और इस बार भी हम सत्तर सीट जीतेंगे और केजरीवाल राजनीतिक रूप से इस बार समाप्त हो जाएंगे।
जी।